नमस्कार and welcome back to our YouTube channel. दोस्तों, आज एक काफ़ी बड़ी कंपनी का क्वार्टर फोर का यहाँ रिजल्ट हमें देखने को मिलता है। ये कंपनी वैसे सबसे नंबर वन है, टॉप की कंपनी का हमें यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट देखने को मिलता है। नंबर वन कंपनी में मार्केट कैप की वजह से बिल्कुल भी नहीं कह रहा हूँ। अगर मार्केट कैप की बात आती है तो रिलायंस नंबर वन पे होती है। मैं कह रहा हूँ वेटेज के हिसाब से, जैसे कि nifty फिफ्टी में, nifty फिफ्टी में इसका वेटेज बहुत ज़्यादा हाई है, banknifty में वेटेज बहुत हाई है। तो nifty और banknifty को अकेला हिलाने का जो दम रखता है ना स्टॉक, एक तो रिलायंस है और एक ये वाला है जिसका आज क्वार्टर का रिजल्ट हमें यहाँ देखने को मिल जाता है। तो चलते हैं आज के जो क्वार्टर का रिजल्ट है उसकी तरफ चलते हैं कि किस कंपनी का, किस बड़ी कंपनी का आज क्वार्टर का रिजल्ट हमें देखने को मिल जाता है। ठीक है, डिविडेंड भी मिला है इस कंपनी, मतलब कंपनी ने डिविडेंड भी अनाउंस किया है। तो सारी जो भी क्वार्टर से रिलेटेड वो हैं प्रॉब्लम्स या फिर जो भी उन्होंने कहा है वो सब हम डिस्कस करने वाले हैं इसी वीडियो में। तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिएगा, भूलिएगा मत। तो दोस्तों यहाँ पे जो बात हो रही है वो हो रही है HDFC Bank की। HDFC Bank की हो रही है, आप सभी को पता है nifty में, banknifty में इनडायरेक्टली और डायरेक्टली कितना ये मेजर इम्पैक्ट डालता है। ये एक बार में इसका जो इम्पैक्ट होता है काफ़ी बड़ा इम्पैक्ट डालता है। अगर इसके क्वार्टर नंबर या पिछली बार थोड़े नेगेटिव से आए थे, नेगेटिव नहीं मतलब एस्टिमेशन को बीट नहीं कर पाए थे, तो ये काफ़ी गंदी तरीके से HDFC Bank जो है banknifty को लेके डूबा था। तीन दिन लगातार तक मार्केट में नेगेटिविटी रही थी। ठीक है, तो अब देख लेते हैं मार्केट में क्या इसके नंबर आए हैं, इसलिए मार्केट इसको फिर कैसा परफॉर्म करेगी। ठीक है, तो एक बार नंबर्स की तरफ चल देते हैं। ठीक है, अब नंबर्स क्या हैं यहाँ देखिए, टोटल इनकम देख लेते हैं हम पहले। ठीक है, टोटल इनकम ये रही एट्टी नाइन थाउजेंड। यहाँ देखिए जो टोटल इनकम है eighty nine thousand six hundred thirty nine crore इसके इस क्वार्टर में है, और प्रीवियस में एट सेवनटीन आठ हज़ार सॉरी एट्टी वन थाउजेंड सात सौ उन्नीस करोड़। ठीक है, देखिए काफ़ी बड़ा जंप है। वैसे यहाँ पे अगर देखा जाए इस क्वार्टर में काफ़ी बड़ा जंप हमें मिला है, लेकिन मैं आपको बताऊंगा अभी क्यों इसका प्रॉफिट नामात्र हो गया फिर। ठीक है, और हम इसके बारे में अभी बिल्कुल बात नहीं करेंगे, आप ये मत सोचना ईयरली कंपैरिजन किया जाए तो यहाँ देखिए तिरपन करोड़ था, फिफ्टी थ्री एट फिफ्टी करोड़ था, और यहाँ सीधा एट्टी नाइन लगभग नब्बे करोड़ के आसपास पहुँच गया। ठीक है, तो हम ये वाला बिल्कुल ये वाला जो बॉक्स है हम बिल्कुल भी इससे कंपेयर नहीं करेंगे। क्यों नहीं कंपेयर करेंगे? ये जो खबर थी, खबर मतलब ये वो वाला डेटा है उस टाइम पे इसका मर्जर नहीं हुआ था। ठीक है, और ये दो दो बॉक्स हैं, ये तब का है जब यहाँ पे मर्जर हो गया। ठीक है, तो मर्जर जब दो कंपनी मर्ज हो जाएंगे तो ऑब्वियसली बड़ा होगा और दोनों के नंबर्स मिला के दिखाए जाएंगे। इसलिए यहाँ सिर्फ एक कंपनी के नंबर दिखाए जा रहे थे या और इन दोनों में दो कंपनी के नंबर दिखाए जा रहे हैं, तो ऑब्वियसली इसमें तो कम ही दिखाई देगा। फिर भी इसमें कितने का दिखाते थे, पाँच हज़ार पचास हज़ार करोड़ से ऊपर का, और यहाँ देखिए मोटा मोटा नब्बे हज़ार की रेंज के आसपास यहाँ देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो हम इस वाले बॉक्स को नहीं पढ़ेंगे, हमारे लिए ये दो बॉक्स ही ज़्यादा मेन है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे ये देख लिया नब्बे नब्बे करोड़ के आसपास यहाँ पे हमें टोटल इनकम देखने को मिलती है, ठीक है। और उसके बाद क्या होता है, यहाँ देखिए इंटरेस्ट एक्सपेंडेड, ऑपरेटिंग एक्सपेंस, ठीक है, एम्प्लॉय, अदर एक्सपेंड, अदर एक्सपेंडिचर, ये सब मिला के फिर जो प्रॉफिट बचता है ना, ये देखिए ऑपरेटिंग प्रॉफिट बिफोर प्रोविज़न उनतीस हज़ार, ठीक है। तो सब कुछ काट कूट के जो बचता है हम पे बचता है फिर twenty nine two seventy four का प्रॉफिट यहाँ पे हमें देखने को मिलता है, ठीक है। उसमें से भी फिर और माइनस होगा क्योंकि अब भाई ये बहुत बड़ा बैंक है, इन्हें भी बहुत खर्चे होते हैं, ठीक है। तो इनमें भी बहुत सब कुछ माइनस कर करा के ये हम जो मेन प्रॉफिट है वो सिर्फ वो देखेंगे, net profit for the period, ठीक है। तो ये सिर्फ देखिए कितना बचा है, सिर्फ सोलह हज़ार करोड़ बचा है। और इससे अच्छा तो पिछले क्वार्टर में ही है, पिछले क्वार्टर में सोलह हज़ार करोड़ था, सिर्फ कितने की, सिर्फ ऐसा लग रहा है सिर्फ दो सौ करोड़ की जंप हुई है। पहले तीन सौ बहत्तर था और अब यहाँ पे पाँच सौ ग्यारह हुआ है, ठीक है। तो इतनी बड़ा कोई मेजर वो नहीं है, मेजर यहाँ पे नहीं शो हो रहा आपको, ठीक है। ये जो हम डेटा देख रहे हैं यहाँ पे मेजर शो नहीं हो रहा, लेकिन जो यहाँ पे इन्होंने इनकम दिखाई है ना, ये काफ़ी ज़्यादा है, ये अच्छी आई है। वो जो ऑपरेटिंग प्रोविजनल है ना, एक सेकंड में आपको दिखा देता हूँ, ये प्रोविज़न वाला एट पॉइंट जो है ना, इसकी वजह से ये देखिए माइनस यहाँ तेरह हज़ार, वो कुछ आरबीआई के रूल्स वूल्स की वजह से ये हुआ है, जिसकी वजह से यहाँ पे इतना गंदा, पहले देखिए सिर्फ चार हज़ार जाता था ये या बयालीस सौ करोड़, अभी यही गया है तेरह हज़ार करोड़। अगर चार हज़ार करोड़ यहाँ भी जाता तो देखिए उनतीस में से यहाँ पे चार माइनस करेंगे तो पच्चीस करोड़ का अभी भी फ़ायदा होता, लेकिन ये इतना बढ़ गया है, तेरह हज़ार हो गया, जिसकी वजह से यहाँ पे फ़ायदा ही नहीं हुआ कंपनी को, मतलब हुआ है फ़ायदा लेकिन उसका जो मार्जिन था बहुत कम हो गया, ठीक है। तो फिर इनमें से हम माइनस कर देंगे तो हमारा फिर जो नेट प्रॉफिट आता है सिर्फ सोलह हज़ार करोड़ आता है, सोलह हज़ार पाँच सौ ग्यारह करोड़ का हमें सिर्फ प्रॉफिट देखने को मिलता है, जो कि इस प्रोविज़न ये जो एट पॉइंट है इसकी वजह से काफ़ी कम होता हुआ हमें देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ये तो इसके नंबर्स। अब हम थोड़ा आगे देख लेते हैं कि bank nifty, sorry bank nifty नहीं, एचडीएफसी कैसा है। वैसे बताऊं एचडीएफसी चौंतीस, चौंतीस पॉइंट कुछ ऊपर गया था। अ, ये अभी इसमें रैली आई थी लास्ट ट्रेडिंग सेशन में, क्योंकि बाज़ार थोड़ा अनुमान लगा लेता है कि अब इसके रिजल्ट्स कैसे आए होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए H D F C bank four quarter four result net profit जो है जंप हुआ मार्जिनली टू सोलह हज़ार पाँच सौ ग्यारह करोड़। हमने ये भी देखा कि सोलह हज़ार पाँच सौ ग्यारह करोड़ क्यों आया, हालांकि अगर उनतीस हज़ार करोड़ बचा था, उसमें से वो प्रोविजनल वाला जो था उसकी वजह से हमें यहाँ पे जो प्रॉफिट है कम होता हुआ देखने को मिल गया, ठीक है। यहाँ देखिए जो 2024 की लाइव अपडेट है, नेट प्रॉफिट रेज है थर्टी सेवन परसेंट, सोलह हज़ार पाँच सौ बारह crore. Retail loan led to one zero eight point nine percent की ग्रोथ, ठीक है। अब यहाँ देख लेते हैं एक बार HDFC Bank, जो कि हम एक मेजर वो होती है, हम इसे कवर करना भूल गए थे। HDFC bank board declare dividend of उन्नीस रुपये पर शेयर, ठीक है। तो इस क्वार्टर में जो है उन्नीस पॉइंट पाँच रुपये का डिविडेंड हमें यहाँ पे कंपनी के द्वारा डिक्लेयर कर दिया गया है, ठीक है। तो जिसके पास भी शेयर हैं इसके अच्छे अमाउंट में उन उनको पर शेयर उन्नीस पॉइंट फाइव का यहाँ पे डिविडेंड डिक्लेयर होने वाला है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों HDFC Bank यहाँ देखिए दो परसेंट से ऊपर अभी तक लास्ट ट्रेडिंग सेशन में बढ़ा है, क्योंकि बाज़ार आपको पता ही है बाज़ार काफ़ी डायनेमिक है, वो इतना तो अनुमान लगा ही लेता है कौन एस्टिमेशन को बीट कर पाएगा। हालांकि इस बार इसका प्रॉफिट काफ़ी अच्छा आया था, बहुत अच्छा प्रॉफिट आया था, था क्या आया है, लेकिन वो जो प्रोविजनल एट वाला जो सेगमेंट है ना, पॉइंट नंबर अगर आप एट पढ़ेंगे उसमें जाके प्रोविजनल करके कुछ है, तो उसने कम से कम तेरह हज़ार करोड़ यहाँ पे ले लिए, जिसकी वजह से प्रॉफिट बचा वो सोलह हज़ार फाइव वन वन बचा, जो कि काफ़ी कम हो जाता है, ठीक है। तो दोस्तों ये था HDFC Bank का रिज़ल्ट, ठीक है। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं, बात क्या करनी है, बात हमने कर दी है। तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, काफ़ी बड़े बैंक की यहाँ पे आज हमें रिपोर्ट देखने को मिल गई है। तो दोस्तों नमस्कार फिर से लास्ट बार, और प्लीज़ सब्सक्राइब करके जा, जाना प्लीज़।